Hello parents, welcome back to my channel LearningwithPunam. बच्चों को अगर आप स्पेलिंग्स लर्न कराने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप उस तरह से इस तरह का गेम, एक worksheet तैयार कीजिए, प्ले दिस गेम। ये गेम बच्चों को खेलना है। इसमें ये देखिए फर्स्ट स्पेलिंग है पैरट, लास्ट लेटर है टी, टी से स्टार्ट होगा टेन। इस तरह से इनको ज्वाइन करना है और आपको ये स्पेलिंग्स लिख के रख देनी है। बच्चे को अगर खुद लिखेंगे तो बोर हो जाएंगे, आपने लिखी हुई होगी तो बच्चे एटलीस्ट इनको रीड करके इस गेम को प्ले करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ करेंगे T I G E R tiger, R से बनेगा R A I N rain, rain से बनेगा N E S T nest, letter T, T R A I N train, like this. School, S C H O O L school. L for lemon, L E M O N lemon. Nose, N O S E. अब लेटर ई से स्टार्ट होगा एग्जाम्पल लाइक दिस। हमें ये चेयर वर्ड दिया है, चेयर। Are से आप बच्चे को बोलेंगे वो कोई भी two letter three letter word बनाए। हम यहाँ पे बनाएंगे rat, next T top, P for pet. इस तरह से बच्चा अपनी मेंटल एबिलिटी का यूज़ करेगा। और अब एग्ज़ाम्स ओवर हो चुके हैं, बच्चों को स्टडी से बिल्कुल भी करने का, स्टडी करने का मन नहीं करता, बट ये एक्टिविटीज़ होती हैं, ये बच्चों को एंगेज रखती हैं स्टडीज़ में। एक और एग्जाम्पल मैं आपको दिखाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हमने लिया है टेबल, ई से बच्चा बना सकता है एलिफेंट। नाउ टी से यहाँ पे टेबल तो ऑलरेडी है, अब टी से नेक्स्ट वर्ड क्या बनाएगा बच्चा सोचेगा। और बच्चों को, बच्चे को आप ये बोल सकते हैं अपने आसपास की सराउंडिंग्स को देख के वो थिंक करे एंड then कोई वर्ड याद करे। टॉप, इसमें बच्चा अगेन वही वर्ड भी यूज़ कर सकता है। अब पी से यहाँ पे पैरेट, ये हो गए हैं। नेक्स्ट है स्टूल। अब एस टी लेटर है एल, बच्चे को बनाना है एल से। एल से क्या बनेगा? लैंप हो सकता है।
पी से बनेगा पेन भी बना सकते हैं, पेंसिल भी बना सकते हैं। एन से हम कोई भी बोल सकते हैं बच्चे को, आप सेंस ऑर्गन लिख सकते हो, तो यहाँ पे बच्चा नोज़ लिख देगा। इस तरह से ये एक्टिविटी आप करा सकते हैं। उस इसी तरह से यहाँ पे और भी वर्ड्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। कैरेट है, टोमेटो है, रेडिश है। देखिए मैं आपको ऊपर से इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। आप मेरे दूसरे चैनल पे भी जा सकते हैं जिसका नाम है स्माइल विद पूनम। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी Instagram आईडी है LearningwithPunam. Thank you, thanks for watching.